Okay, तो आज का आपका टॉपिक है suppositories. आज अपन देखने वाले हैं कि suppositories होता क्या है, suppositories के advantage, disadvantage और टाइप्स ऑफ suppositories.
अगर आपको पुराने लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैंने टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो चलो शुरू करते हैं suppositories की कुछ बेसिक बातों से। Suppositories जो है कॉनिकल शेप का भी होता है, ओवल शेप का भी होता है, या तो ये सॉलिड फॉर्म में भी होता है या फिर इसके अंदर जो हम ड्रग लोड करते हैं वो सेमी सॉलिड फॉर्म में भी हम ड्रग लोड कर सकते हैं। ठीक है, तो suppositories का शेप हो गया कॉनिकल शेप, ओवल शेप, ठीक, और इसके अंदर जो हम ड्रग लोड कर सकते हैं वो शेप हो गई solid shape, semi solid shape. इसे हम प्रिपेयर क्यों कर रहे हैं? इसे हम प्रिपरेशन करते हैं for insertion into body cavities. हमें बॉडी कैविटीज़ में ड्रग डालनी होती है तो हम suppositories के थ्रू डालते हैं। ठीक है, बॉडी कैविटी जैसे रेक्टम के थ्रू आप डाल दो, वेजाइना के थ्रू आप डाल दो, और वेजाइना के थ्रू एक स्पेशल नाम है पेसरीज। ठीक है, तो क्या बोला मैंने? तो मैंने आपको क्या बोला? मैंने बोला suppositories जो है कॉनिकल शेप, ओवल शेप, उसमें आप ड्रग को सॉलिड फॉर्म या सेमी सॉलिड फॉर्म में लोड कर सकते हो। हम इसे प्रिपेयर करते हैं ताकि हम इंसर्शन कर सके बॉडी कैविटीज़ में थ्रू रेक्टम या वेजाइना। ठीक है, हमें इसे लो टेम्परेचर पे स्टोर करके रखना पड़ता है। अब देखते हैं इसके advantage और disadvantage. तो सबसे पहले शुरू करते हैं इसके advantage. देखो मैंने आपको क्या बताया था कि अपन इसको बॉडी कैविटी में इंसर्ट करते हैं। ठीक है, तो अगर पर्सन जो है, जैसे मान लो ये पेशेंट है और ये बेहोश है, ठीक है, ये बेड है और इस पर पेशेंट लेटा हुआ है, ये रहा, और ये बेहोश है, ठीक, ये लो यार अच्छे से बना दिया, ये बाल वाल लगा लो इसके, अब ऐसे ही लेटता है पेशेंट। ठीक, अब ये अनकॉन्शियस है, ये बेहोश है। अगर ये बेहोश है तो अपन क्या करेंगे, इसका मुंह खोल के दवाई तो दे नहीं सकते, और अगर ज़बरदस्ती दे भी देंगे तो वो ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी या अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, जब पर्सन जो है, जब पेशेंट जो है स्वेलो नहीं कर पा रहा, उस कंडीशन में अपन क्या करेंगे, suppositories जो है बॉडी कैविटी के थ्रू हम ड्रग को लोड कर देंगे। ठीक है, और जैसे ही हम ड्रग को लोड करेंगे suppositories में तो वो धीरे धीरे क्या होगा, बॉडी टेम्परेचर पे आएगा, और बॉडी टेम्परेचर पे आने के बाद क्या होगा, मेल्ट हो जाएगा और ड्रग जो है एब्जॉर्ब्ड हो जाएगी। समझ रहे हो? तो अनकॉन्शियस पर्सन के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये। दूसरा, we load high amount of drug, हम इसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ ड्रग को लोड कर सकते हैं suppositories में। तीसरा, प्रोटेक्ट फ्रॉम एंजाइमेटिक एक्शन, यहाँ पे कोई भी एंजाइमेटिक एक्शन नहीं होगा, उससे प्रोटेक्ट करेंगे अगर आप suppositories में ड्रग लोड करके अगर आप इंसर्ट करते हो तो।
फोर्थ देखो यहाँ पे लिखा हुआ है slowly absorbed and give sustain action. ये धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा। जैसे मान लो ये रेक्टम है और रेक्टम में मैंने suppositories को इंसर्ट कर दिया। अब बॉडी टेम्परेचर के दौरान suppositories जो है अंदर का ड्रग जो है एब्जॉर्ब होना शुरू हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, ड्रग धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा और लंबे टाइम तक रहेगा। ठीक है, यहाँ पे लिखा है slowly absorbed and give sustain action, मतलब लंबे टाइम तक एक्शन देता रहेगा वो। फिफ्थ देखो, can be given to everyone whether a child और एज। हम किसी को भी दे सकते हैं, सबके पास कैविटी है, ठीक है, चाहे वो चाइल्ड हो, एज्ड पर्सन हो, मतलब बूढ़ा हो, हम सभी को ये दे सकते हैं suppositories. तो ये हो गया इसके advantage. अब देखेंगे इसके disadvantage. तो देखो पहला disadvantage तो यही है, not prepare easily. Suppositories हम आसानी से नहीं बना सकते, ये बात आप ध्यान रखना। काफ़ी उसको ठंडा रखना पड़ता है, काफ़ी बार उसको फ्रीज़र में हमें डालना पड़ता है, तो suppositories आसानी से नहीं बनती। दूसरा, required low temperature which is costly for poor patient. बिल्कुल सही बात है, लो टेम्परेचर चाहिए और लो टेम्परेचर जो है कॉस्टली होता है। ठीक है, अगर आपको बोल दे कोई धूप में रख दो तो आप तो रख दोगे, धूप तो फ्री की आ रही है, पर लो टेम्परेचर पे रखना है तो ये पुअर पेशेंट्स के लिए क्या होगा, कॉस्टली होगा, महंगा साबित होगा। ठीक है, तो एक तो बनता आसानी से नहीं है और एक पुअर पेशेंट के लिए, गरीब पेशेंट्स के लिए ये महंगा होता है क्योंकि इसको अपन को कम टेम्परेचर पे रखना होता है। If dissolution is improper then absorption is also improper. अब एक बात बताओ, जैसे मान लो ये रेक्टम है, इस पर मैंने suppositories को इंसर्ट किया। अब मेरी suppositories अगर सही से डिसॉल्व नहीं होएगी, अंदर का उसका ड्रग जो है सही से डिसॉल्व नहीं होगा, जब डिसॉल्व नहीं होगा तो सही से एब्जॉर्ब भी नहीं होगा, सीधी सी बात है। तो अगर डिसोल्यूशन इम्प्रॉपर हुई तो एब्जॉर्प्शन भी इम्प्रॉपर ही होगी ड्रग की, ठीक है। और सबसे लास्ट बात, कॉज एम्ब्रेसमेंट, शर्म आती है हमें suppositories को इंसर्ट कराने में रेक्टम और वेजाइनल के थ्रू। तो ये कुछ disadvantage हुए, ना तो आसानी से बनेगी, लो टेम्परेचर पे रखना पड़ रहा है, पुअर पेशेंट्स को डिस्कम्फर्ट है उससे, और डिसोल्यूशन सही से नहीं हुआ तो एब्जॉर्प्शन भी नहीं होगा और कॉज एम्ब्रेसमेंट, ठीक है। अब देखो टाइप्स देख लो, कभी-कभी दो नंबर में पूछ लेते हैं, ठीक है। तो देखो suppositories के क्या टाइप है, जैसे आप रेक्टल से दे सकते हो, नेजल रूट से दे सकते हो, यूरेथ्रल से दे सकते हो, वेजाइनल रूट, ईयर कॉन, ठीक है, इन सारे रूट से आप इंसर्ट कर सकते हो suppositories को। अब देखो यहाँ पे क्या पूछते हैं, अगर नेजल के थ्रू आपने करा suppositories को इंसर्ट तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे बोगीज। यूरेथ्रल के थ्रू और नेजल के थ्रू अगर आपने suppositories को एंटर करा तो आप बोलोगे उसे बोगीज, और अगर आपने वेजाइनल के थ्रू करा तो मैंने ऊपर ही बताया आप बोलोगे उसे पेसरीज, ठीक है। और अगर आपने ईयर कॉन, कान के, कान के थ्रू अगर आपने इंसर्ट करा तो आप उसे बोलोगे ओरिनेरिया, ठीक है। तो ये दो नंबर में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि अगर suppositories को आपने ईयर कॉन की बॉडी मतलब इंसर्ट किया कैविटी में तो आप उसे क्या बोलोगे, ओरिनेरिया। अगर आपने वेजाइनल रूट से किया तो आप बोलोगे पैसरीज। अगर आपने नेजल और यूरेथ्रल से किया तो आप बोलोगे बोगीज। ठीक है, रेक्टल को कुछ नहीं, रेक्टल में रेक्टल ही है। तो ये थे टाइप्स, ये disadvantage, ये advantage और suppositories के बारे में दो तीन लाइनें। ये था आज आपका पूरा बेसिक लेक्चर suppositories के ऊपर। अपन ने थोड़ी बहुत बातें देखी। आने वाले लेक्चर में अपन देखेंगे मेथड ऑफ प्रिपरेशन, suppositories बनाने के दौरान क्या-क्या दिक्कत आती है और बनाने के बाद suppositories को कैसे हमें स्टोर करना है, स्टोरेज में क्या-क्या प्रॉब्लम आती है। ठीक है, thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.
और हाँ, अगर किसी का भाई बंधु नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो उसको ये चैनल ज़रूर सजेस्ट करना, क्योंकि यहाँ पे BIOLOGY क्लास इलेवन ट्वेल्थ की क्विक रिवीजन सीरीज, साथ में MCQ क्वेश्चन प्रैक्टिस मैंने अच्छे से करवा रखी है और डैम श्योर काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Thank you.